ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं राजवीर सिंह जी से, जो कि एटा लोकसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं। राजवीर जी, आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है प्राइम न्यूज़ में। हम अगर बात करें लोध वोट बैंक का, कल्याण सिंह जी के बाद लोध वोट बैंक ने वो राजनीतिक गलियारों में उस तरीके की पकड़ नहीं रही जो होनी चाहिए, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ऐसा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के साथ लोधी वोट हमेशा रहा है। कुछ परिस्थितियां ऐसी बन गई थी जो नहीं बननी चाहिए थी, उसका नुकसान पार्टी ने उठाया, नुकसान भी हुआ, लेकिन लोध वोट हमेशा बीजेपी के साथ रहता है, माननीय कल्याण सिंह जी के साथ रहता है।
नहीं, अगर हम आपकी बात करें, क्योंकि अब कल्याण सिंह जी की विरासत को आप ही आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, तो क्या वो वोट बैंक जो कल्याण सिंह जी के साथ पूर्ण रूप से रहता था, क्या राजवीर जी उसे आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं और अच्छे से कर पाएंगे, और अभी तक कितना कामयाब हो पाए हैं?
कर नहीं पा रहे हैं। हमने उस काम को आगे बढ़ा दिया। जितनी भी लोधी बाहुल्य सीटें हैं या जितनी सीटें ऐसी हैं जिस पे लोधी जीत सकता है या उसकी इतनी कैपेसिटी है कि वो जिसको चाहे उसको जिता सकता है, ऐसी एक भी सीट उठा के देख लीजिए लोकसभा के चुनाव में हंड्रेड परसेंट वोट लोधियों का भाजपा को गया है।
तो आप पूरी तरीके से उस भूमिका को अदा कर रहे हैं।
बिल्कुल। और ये विरासत शब्द है ना, ये कुछ मेरी समझ में आया नहीं। विरासत तो प्रॉपर्टी का होती है, कुछ और की होती है, विरासत नहीं। बाबूजी ने जहाँ राजनीति की है, मैं भी उसी लाइन में खड़ा हूँ। ये विरासत नहीं कहना चाहिए इसको।
लेकिन एक तरीके से विरासत, क्योंकि आजकल यही देखने में आ रहा है कि पॉलिटिशियन का बेटा पॉलिटिशियन बनता है, फिल्म स्टार का बेटा फिल्म स्टार बनता है, लॉयर का बेटा लॉयर बनता है। क्या आप इसे सही मानते हैं, क्योंकि आप खुद एक इसी ट्रेंड के एक नेता बनकर उभरे हैं?
ऐसा नहीं है, मेरा मानना ऐसा नहीं है। जिस परिवार में जो काम होता है ऑटोमेटिक उसके बच्चों में वो सब चीज़ें आदि आती हैं और वो ब्लड जो संस्कार वो बच्चों में जरूर जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है राजनीति में राजनीति नेता का बेटा ही राजनीति करेगा, ऐसा नहीं है। बहुत लोग ऐसे हैं जो पॉलिटिक्स में हैं, उनका बेटा एक भी पॉलिटिक्स में नहीं है। बहुत लोग वकील हैं, उनका बेटा एक भी वकील नहीं।
अगर आपके पिताजी राजनीति में नहीं होते तो क्या आप राजनीति में आते?
मैं नहीं कह सकता क्या होता मेरी ज़िंदगी में, मैं नहीं कह सकता।
लेकिन कहीं ना कहीं आप अपने पिताजी से इंस्पायर थे, उनसे प्रेरणा लेकर आप राजनीति में आए, ये आप मानते हैं?
बिल्कुल, उनके संस्कार बचपन से मैंने पानी पिलाने का काम किया है, लोगों को चाय पिलाने का काम किया है। अपने हाथ से चाय बनाता था, अपने हाथ से पानी पिलाता था। और उस समय तो सर्वेंट नौकर नाम की कोई चीज़ होती नहीं थी हमारे पास। हम ही मालिक, हम ही नौकर, हम ही सब कुछ।
मैंने वहाँ से स्टार्ट किया है।
युवा तेज तर्रार भारतीय जनता पार्टी के नेता माने जाते हैं, चुनाव आपके सामने है, आपको पार्टी क्या महत्वपूर्ण भूमिका देने जा रही है चुनाव के अंदर?
देखिए, मुझे बनाया प्रदेश का उपाध्यक्ष, और पार्टी जो भी जिम्मेदारी सौंपेगी मैं पूरी ईमानदारी और पूरी निष्ठा के साथ निभाऊंगा।
क्या जिम्मेदारी सौंपेंगे? फिर भी आपने कुछ, आपकी व्यक्तिगत राय क्या है कि आप कहाँ ज़्यादा यूजफुल हो सकते?
मुझे नहीं मालूम, पार्टी जहाँ मेरी उपयुक्तता महसूस करे, जहाँ भी करे। और उपाध्यक्ष बनाया है, इसका मतलब कहीं ना कहीं मैं इस लायक हूँ कि मैं पार्टी के लिए कुछ कर सकता हूँ, इसीलिए बनाया, मैं कुछ कर सकता हूँ। कितना कर पाऊँगा, पार्टी को कितनी मुझसे उम्मीद है, मैं कोशिश करूँगा इस बात की कि जो उम्मीदें हैं मैं उसको हंड्रेड परसेंट पूरा करूँ।
भारतीय जनता पार्टी के अलावा अगर हम सारी पार्टियों की बात करें, बहुजन समाज पार्टी ने सीएम का चेहरा दे रखा है, बहन मायावती हैं, समाजवादी पार्टी ने अखिलेश यादव, कांग्रेस पार्टी ने भी शीला दीक्षित, भारतीय जनता पार्टी अभी तक सीएम का चेहरा नहीं दे पाई है। क्या नरेंद्र मोदी जी के नाम पर ही आप चुनाव में जाने वाले हैं?
देखिए, इनके पास केवल एक एक नेता है जो इन्होंने प्रोजेक्ट कर दिया। भारतीय जनता पार्टी के पास इतने नेता हैं, किसी को प्रोजेक्ट किया जा सकता है।
किसे?
बहुत चेहरे हैं, बहुत चेहरे हैं हमारे पास। इनके पास एक एक था, इन्होंने कर दिया, दूसरा इनके पास है ही नहीं।
लेकिन सीएम तो एक ही बनेगा ना।
इतने लोग हैं भारतीय जनता पार्टी में योग्य, किसी को बनाया जा सकता है। इनके पास एक एक आदमी है, हमारे पास तो बहुत सारे चेहरे हैं।
लेकिन क्या सीएम का चेहरा आप अनाउंस करेंगे चुनाव से पहले या मोदी जी के चेहरे के साथ चुनाव में जाएंगे?
नहीं, अब मेरे जैसे छोटे कार्यकर्ता के लिए कुछ बोलना पॉसिबल नहीं है। पार्टी तय करेगी इसको,
पार्टी का निर्णय होगा।
पार्टी का निर्णय सबको मानना पड़ेगा।
लेकिन क्या लगता है आपको कि चुनाव से पहले बोलेंगे कुछ या चुनाव के बाद ही होगा ये?
इस बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता अभी, लेकिन पार्टी का जो निर्णय होगा सबको मानना होगा।
सबको मान्य होगा।
यस।
कल्याण सिंह जी की बात करें, अभी वो बीच में इस तरीके की बातें आई थी कि वो भी कहीं भारतीय जनता पार्टी की कमान संभाल सकते हैं, कितनी सच्चाई है इन बातों में?
नहीं, मुझे नहीं लगता। और पार्टी का जो भी निर्णय होगा, हमने और हमारे पिताजी माननीय कल्याण सिंह जी ने पार्टी के एक भी आदेश का उल्लंघन नहीं किया।
लेकिन पिता पुत्र के रूप में अगर हम बात करें, पुत्र क्या चाहता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर उनके पिताजी क्या कमान उनकी पार्टी की हाथ में लें या ना लें?
देखिए, आज वो एक संवैधानिक पद बैठे हैं, उनके बारे में कोई भी टिप्पणी कर पाना मैं समझता हूँ शायद ठीक नहीं है।
अभी की सरकार की अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के अंदर कैसा काम कर रही है?
कौन सी सरकार, प्रदेश की या केंद्र की?
प्रदेश की।
प्रदेश की सरकार में सरकार नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं। कानून व्यवस्था ध्वस्त, चोरी डकैती अपहरण की बाढ़ आ गई है। हाँ, अगर कहीं प्रोग्रेस हुई है तो अपराधों में हुई है, कहीं प्रोग्रेस हुई है तो पकड़ों में हुई है, और कहीं प्रोग्रेस हुई है सबसे ज़्यादा तो लोगों की जान लेने में हुई है।
लेकिन वो तो
एक उदाहरण देना चाहता हूं आपको। पाँच छः दिन पहले एटा में लगभग पचास लोगों की मौत हो गई, लगभग चालीस लोगों की आंखें चली गई, लगभग दो सौ लोग दो महीने में, एक महीने में, दस दिन में, पाँच दिन में जाने वाले हैं, क्योंकि उनकी किडनी खराब हो चुकी है। नकली शराब, जहरीली शराब एटा में, अलीगंज विधानसभा में इतने बड़े पैमाने पर काम होता है, जैसे डिस्टिलरी, वहाँ की पुलिस, एसडीएम, डीएम, आबकारी विभाग के लोग आज तक किसी ने छापा नहीं मारा, खुलेआम बिकते, खुलेआम। अब छापा पड़ा है तो मैं आपको बता रहा हूं, दो लाख लीटर जब्त की गई टैंकर में से, मिट्टी के अंदर से। और एक चीज बताऊं, हैंडपंप किस काम आता है? पानी पीने के लिए। वहां के जितने भी आसपास जो हैंडपंप्स लगे हैं टैंकर के आसपास, जब उसे चलाते तो उसमें कच्ची दारू निकलती है, क्योंकि वो, वो टैंकर से जॉइंट किए गए। कोई बोले दो बोतल लेने आया तो वहीं चलाया, दो बोतल भर दी उसकी।
पूरा एक सिस्टमेटिक वे है पूरा।
यस यस यस, और खुलेआम चल रहा है, मेरा आरोप है, और सरकार के इशारे पर चल रहा है, सरकार के रिश्तेदार चला रहे हैं इस काम को, मेरा दावा है। मैं आपके टीवी के चैनल से मैं कोई छोटी भाषा नहीं बोलूंगा, मेरे पास प्रूफ है, मेरे पास सबूत है। और जो पकड़े गए लोग, मैं खुद मौके पर गया था, सात सदस्य लोग हम लोग भाजपा के गए थे वहाँ, जिसकी अध्यक्षता मैंने की। मैंने पूरी रिपोर्ट मैंने प्रदेश अध्यक्ष सौंपी है।
तो आप ये प्राइम न्यूज़ के माध्यम से ये साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि ये जो भी चल रहा है वो पूरा सिस्टमेटिक वे में चल रहा है और सरकार के शरण में चल रहा है।
पूरा पूरा संरक्षण है सरकार का, क्योंकि उनके अपने रिश्तेदार चला रहे हैं, और आज से नहीं बीस साल से चल रहा है, आज तक कोई पकड़ा गया तो हमें बताइए। अरे कहीं नंबर दो का काम होता तो एक दिन हो जाएगा, दो दिन हो जाएगा, पुलिस से कितने दिन छुपेगा? क्या बीस साल छुपेगा?
तो आपका खुला आरोप है कि सरकार चलवा रही है इसे।
यस, सरकार के संरक्षण में मुख्यमंत्री जी के पास आबकारी विभाग है, उन्होंने अधिकारी सस्पेंड किए हैं। आज जनसत्ता पड़ रहा था या कल का था, सरकार ने यह माना कि वो गलती थी तभी तो उनको सस्पेंड किया। तो अब तक इनके अधिकारी क्या कर रहे थे? वहां की पुलिस क्या कर रही थी? वहां का डीएम क्या कर रहा था? वहां का एसडीएम क्या कर रहा था? वहां का एडीएम क्या कर रहा था? जब ये विभाग आबकारी मुख्यमंत्री जी के पास है, सीधी सीधी उत्तरदायित्व मुख्यमंत्री जी का बनता है। और मैंने हाउस में बोला है, मुख्यमंत्री जी को त्यागपत्र दे देना चाहिए और राष्ट्रपति शासन लागू होना, उनको सस्पेंड कर देना, जेल भेज देना, इस पर हम राजी नहीं है।
उन्होंने तो ये उन्होंने तो यही यही कहा कि भाई जो कार्रवाई होती थी, जो हमें सूचना मिलते ही हमने कार्रवाई करी है।
तीन सौ दो के खिलाफ मुकदमा होना चाहिए।
बल्कि प्राइम न्यूज़ ने इस मुद्दे पर बहुत डिटेल में और बहुत प्रमुखता से इस खबर को दिखाया, इसकी एक एक न्यूज़ को हमने दिखाया है। उस
देखिए, मेरे पास इस समय कोई ना ऑडियो है ना वीडियो है, मेरी लोकसभा से लगी हुई है जो फर्रुखाबाद में आती है, जितने भी अनैतिक काम हैं अलीगंज में होते हैं। बड़ी, बड़े स्तर पर सट्टे का काम होता है, बड़े स्तर पर पकड़ों का काम होता है, बड़े स्तर पर कच्ची दारू और जहरीली दा-, दारू का काम होता है। एक भी पुलिस वाला अगर कुछ देख लेगा कि शराब जा रही है, उसको बोलता नहीं है, क्योंकि इनकी सबकी महीनदारी बनी हुई है, सबकी बंधी हुई है। और इतना क्राइम है और इतना वहां पे अराजकता, माफियागिरी, सपा के कार्यकर्ता, सपा के नेताओं के सामने आम पब्लिक का मुंह नहीं खोल सकती। मैं जब गया तो मुझे लगा क्या आजाद भारत आज भी ऐसा है? गुलाम, गुलाम अलीगंज आप जाएंगे कभी देखेंगे तो आपको लगेगा वास्तव में अभी गुलामी है तो अलीगंज में है।
तो क्या लगता है आपको ये जो हालात खराब हुए हैं ये इसी सरकार में हुए या पहले भी सपा की ऐसी रही है?
पहले से ऐसे रहे।
फिर क्या ऐसे हालात पैदा हो गए? कल्याण सिंह जी भी बीच में सपा में आ गए थे, लेकिन कल्याण सिंह जी भी बीच में सपा में आए थे, बीच में उन्होंने ज्वाइन कर, बीच में ज्वाइन करी थी।
सपा की सरकार, सपा की सरकार जब जब आती है, नो, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं,
तो आप ये कह रहे हैं कल्याण सिंह जी कभी सपा में नहीं आए।
नो। और चुनाव भी लड़े तो निर्दलीय लड़े थे चुनाव। अगर सपा में होते तो साइकिल सिंबल होता हमारा, बाबूजी का गिलास का सिंबल था, गिलास का
तो आप ये प्राइम न्यूज़ के मंच पर ये साफ तौर पर कह रहे हैं कि कल्याण सिंह जी ने कभी भी समाजवादी पार्टी ज्वाइन नहीं करी थी, कभी नहीं करी
नहीं, नहीं, कभी नहीं की। और की होती तो सिंबल हम साइकिल का होता, स-, गिलास का मिला था। और एक लाख अट्ठाईस हजार से जीते,
सपा में, लेकिन कभी शामिल नहीं हुए।
कभी नहीं।
तो क्या लगता है आपको कि कौन सी पार्टी से आपका चुनाव होने जा रहा है?
ये तो सपा बसपा देखा है कि उनकी टक्कर किस में है। हमारी फाइट में तो मुझे लगता है कि कोई भी नहीं है। अगर तुलना करें तो ये आपस में करें, कांग्रेस तो है नहीं।
अच्छा, जो लड़ाई जो होने जा रही है वो दूसरे नंबर के लिए होने जा रही है।
यस, कि दो पे कौन आएगा तो ये तय करेंगे आपस में। हम तो बहुत आगे हैं।
कांग्रेस के बहुत बड़े बड़े दावे हैं, राज बब्बर साहब आए हैं, शीला दीक्षित जी सीएम का चेहरा है,
देखिए ऐसा है, राज बब्बर साहब के आने से जहां कांग्रेस की पाँच हज़ार की रैली होती थी वहाँ बारह सात हज़ार की हो जाएगी, आठ हज़ार की हो जाएगी, इतना तो बेनिफिट मिल जाएगा। एक हीरो है, एक उनका क्रेज है, ये तो उपलब्धि होगी कि पाँच हज़ार वाली वो सात हज़ार की हो जाएगी।
लेकिन वो वोट में तब्दील नहीं होंगे या वोट परसेंटेज बढ़ेगा।
नहीं, राज बब्बर साहब को देखने आएंगे लोग, स्थिति बहुत खराब है।
शीला दीक्षित जी,
अब बताइए, अब हम लोग यहाँ बैठे हैं, ये लाइटें जल रही हैं आपकी, अगर ये फ्यूज होती तो क्या लाइट आती?
लेकिन वो तो ये कह, वो तो ये कह, वो तो उनका तो कहना ये है कि दिल्ली को पहले मुगलों ने बनाया, उसके बाद अंग्रेजों ने बनाया, उसके बाद शीला जी ने बनाया, इसी तरीके से वो यूपी का विकास करेंगी।
फ्यूज बल्ब, फ्यूज बल्ब। मेरे पास कोई शब्द नहीं है, मैं शीला जी के बारे में क्या बोलूं। Hundred percent fuse bulb. Congress के पास कोई चेहरा नहीं है, उठा के इन्होंने यहाँ से वहाँ एक्सपोर्ट कर दिया।
बसपा और सपा के अपने दावे हैं। सपा का कहना है उन्होंने उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बना दिया, इतना काम किया, इतना विकास किया है, उस विकास के साथ वो चुनाव में जाएंगे और जीतने का काम करेंगे। युवा मुख्यमंत्री का चेहरा है जी,
समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी अब होता तो मैं आपको रिकॉर्ड देता पूरा, कितने क्राइम हुए हैं और नीचे की जमीन क्या बोलती है, अंडर करंट क्या है। जब कोई मोमबत्ती हो या कोई दिया हो, जब बुझने के कगार पर होता है ना, एकदम लप करता है, बंद हो जाता है।
बुझने से पहले फड़फड़ाता है।
यस, ठीक है, वही स्थिति सपा की और वही बसपा की है, और कांग्रेस तो कुछ है ही नहीं।
अच्छा, कांग्रेस सपा कुछ नहीं है, बसपा को तो आपने खुद ही संजीवनी देने का काम कर दिया।
संजीवनी नहीं कह सकते। देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ, हमारे पदाधिकारियों से गलत स्टेटमेंट हुआ है, मैं इसको स्वीकार करता हूँ, नहीं बोलना चाहिए किसी भी। वो तो एक मुख्य, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, दो दो बार, तीन तीन बार, चार चार बार। किसी साधारण आदमी के बारे में भी ऐसे स्टेटमेंट नहीं देने चाहिए।
उनका दावा यह है कि एक बार और मुख्यमंत्री होने जा रही हैं।
सत्रह में तो नहीं होना जा रहा कोई, सत्रह में तो बीजेपी का मुख्यमंत्री होगा।
आखिरी में अगर आप प्राइम न्यूज़ के माध्यम से हमारे दर्शकों को कोई मैसेज देना चाहें।
बस यही है, आप लोगों ने मुझे टाइम दिया और मैं इस चैनल के माध्यम से मैं आप तक पहुंच पा रहा हूं, इसलिए मैं अपने इस चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं।
राजवीर जी, आपने प्राइम न्यूज़ को समय दिया, सारे सवालों के बहुत ही बेबाकी से जवाब दिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के सांसद राजवीर सिंह जी, जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि 2017 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का किसी पार्टी के साथ कोई मुकाबला नहीं होने जा रहा है। जो लड़ाई होनी है वो दूसरे नंबर के लिए होनी है और भारतीय जनता पार्टी फुल मेजोरिटी के साथ सरकार बनाने जा रही है। आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए प्राइम न्यूज़।